क्या पावस्टार पवन सिंग का गाना लॉलीपॉप भोजपूरी का सबसे महंगा गाना बनने जा रहा है जी हाँ वैसे बात करें भोजपूरी में सबसे महंगी फिल्म में किसने काम किया है तो वो भी पवन सिंग के हिस्से है आप सभी जानते हैं क्रेक फाइटर पवन सिंग की ये फिल्म भोजपुरी की अब तक कि सबसे महगी और सबसे जादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक है खेर आगे बात करते हैं लॉली पॉप की क्योंकि बाई दो दिन से सिर्फ लॉली पॉप पर ही खबरे बन रही है लॉली पॉप टू आने वाला है तो आप सभी जानते है ये पाव स्टार पवन सिंग का सबसे बड़ा गाना है इसी ने उन्हें पैचान दिलाई नाम दिलाया शोहरत दिलाई आज जो कुछ भी है पवन सिंग उनके इस गाने का बहुत बड़ा योगदान है यह आप सभी मानेंगे अब बात हो रही है जब लॉलिपॉप 2 आएगा यूकि फर्स्ट में आपने देखा होगा कि वो किस तरह से पिक्चराइजेशन किया गया है लेकिन सेकेंड में गाने को बहुत लार्ज स्कैल पे बनाने चाते हैं कि पहला गाना जब पावस्टार का यह बना था तब वो इतने बड़े स्टार ने थे लेकिन तब से अब तक के भी सालों में पावस्टार एक बहुत बड़ा नाम बन चुके है और वो स्टारडम तो दि बहतरीन होना ही चाहिए कहा जा रहा है कि सनी लियोनी जो कि इस गाने की एक्ट्रेस होंगी और वो कितनी बहतरीन डांसरें आप सभी जानते हैं उन्हें भी काफी बड़ी रकम देकर भोजपुरी में बुलाया गया है साथ ही साथ जो सेट लगाया जाएगा वो भी बहुत ही महंगा सेट लग रहा है साथ ही साथ मुंबई के फिल्म सिटी में जो सेट लग रहा है इस गाने का बहुत ही महंगा सेट लग रहा है तो जो भी लॉली पॉप के दिवाने हैं उनके लिए एक-एक खबर इस गाने से जुड़ी हुई जो है वो हम आपके समक्ष जरूर दो एंदे अना हैं।